होली में खून खराबा होने से रोकने के लिए पुलिस ने कमर कस ली है। पुलिस ने अपराधियों के साथ शराब विक्रेताओं पर भी नकेल कसना आरंभ किया है। इसी कड़ी में शुक्रवार को शराब व्यापारियों की बैठक लेकर उन्हें बगैर परमिट के शराब बेचने पर पाबंदी लगाई गई है। इसका उल्लंघन करने पर सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए हैं।
होली का त्यौहार सामान्य लोगों के लिए जहां रंगों के लिए पहचाना जाता है, वहीं अपराधियों के लिए रंजिश भुनाने का अवसर होता है। होली के दौरान अपराध का ग्राफ तेजी से बढ़ता है। अपराधी और अवैध धंधों को काबू में करके पुलिस ने मर्डर फ्री फरवरी की उपलब्धि हासिल की है। अपराधियों के बीच खून खराबी की अधिकांश वारदातें शराब के नशे में होती है। हत्या की घटनाओं के विश्लेषण में यह बात सामने भी आई है। इसे देखते हुए पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने शुक्रवार को शराब व्यापारियों की बैठक आयोजित की। पुलिस आयुक्त ने शराब व्यापारियों को साफ तौर पर कहा कि होली तक बगैर परमिट के किसी भी सूरत में शराब की बिक्री नहीं की जा सकती है। परमिट देने के बाद ही ग्राहक को शराब बेची जा सकती है। देसी शराब के लिए दो रुपये जबकि विदेशी शराब के लिए पाँच रुपये का परमिट जारी किया जाता है। शहर में देसी शराब की 114 तथा विदेशी की पचासी दुकान है। हर दुकान में बिक्री के लिहाज से रोज के करीब 1000 परमिट की जरूरत है। आबकारी विभाग ने सरकारी प्रेस से 12 लाख परमिट की मांग की है। उसे महज दो लाख परमिट प्राप्त हुए हैं। पुलिस आयुक्त ने उपलब्ध परमिट से ही शराब की बिक्री करने को कहा। इसका उल्लंघन करने वाले व्यापारियों को सख्त कार्रवाई का सामना करने के लिए तैयार रहने को कहा। उन्होंने आबकारी अधीक्षक प्रमोद सोनवणे को तत्काल परमिट उपलब्ध कराने के लिए सरकारी प्रेस से संपर्क करने के भी निर्देश दिए। पुलिस का मानना है कि शराब विक्रेता नियमों का उल्लंघन करने के साथ सामाजिक दायित्व भी नहीं निभाते और इसका खामियाजा पुलिस व आम जनता को भुगतना पड़ता है।